दोस्तों, आज हम बात करेंगे Aristotle के golden mean के बारे में। एक ऐसा सिद्धांत जो आपको बताएगा कि कौन सी चीज़ सही है, गलत है, उसको आप कैसे पता लगाते हैं। Aristotle एक ancient Greek philosopher हैं, उनकी एक किताब है Nicomachean Ethics, जहाँ पे वो golden mean के बारे में बातें करते हैं, virtue के बारे में बातें करते हैं, एक अच्छी लाइफ क्या होती है उसके बारे में बातें करती हैं, और उस कॉन्टेक्स्ट में बताने की कोशिश करेंगे कि golden mean का इस्तेमाल करके आप कैसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सा काम बेहतर है, कौन सा स्टेट बेहतर है, कौन सा संविधान बेहतर है। जिस दौर में Aristotle रहने की कोशिश कर रहे थे उसके पहले प्लेटो होते हैं जो उनके गुरु भी होते हैं, वो सिद्धांत देते हैं philosopher किंग का। उनका ये कहना होता है कि रियलिटी जो होती है, जो हम देखते हैं उसके बियॉन्ड होती है, वो फॉर्म्स में होती है। Aristotle इस चीज़ से डिसएग्री करते हैं। उनका कहना होता है कि जो भी चीज़ें हम ऑब्जर्वेशन के माध्यम से देखते हैं वही रियलिटी होती है, और उसी दुनिया में पॉसिबल है कि हम खुश रह पाएँ एक एक्सीलेंट rational एक्टिविटी करके। अब एक्सीलेंट rational एक्टिविटी क्या है? कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो आपके अंदर virtue डेवलप करती है, उस एक्टिविटी को करना ही खुशी होती है, ये Aristotle कहते हैं। तो Aristotle का जो पूरा का पूरा virtue का कॉन्सेप्ट है वो इसलिए निकल के आता है कि इंसान एक बेहतर ज़िंदगी कैसे जी पाएगा, और इसीलिए वो बताते हैं कि हमें किसी ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहना चाहिए जो हमारे अंदर virtue डेवलप करे। लेकिन कौन सा virtue अच्छा है, कौन सा virtue खराब है, इसके बारे में कैसा आप पता लगाएंगे? तो उसके लिए वो बताते हैं कि आपको एक golden mean इस्तेमाल करना पड़ेगा। Golden mean का मतलब है कि दो जो एक्सट्रीम है उनके बीच में जो एग्जिस्ट करता है वही सही है। अब एक उदाहरण लेते हैं साहस का। साहस क्या है? एक साइड डरपोक इंसान होगा जो थोड़ा भी कोई इंसान डरा देगा डर जाएगा, दू-, दूसरे साइड एक ऐसा इंसान होगा जो एकदम रेकलेस होगा। अब इन दोनों के बीच में जो golden mean है वो साहस का है। इसी तरह एक उदार इंसान कौन होगा? एक साइड वो इंसान होगा जो बहुत कंजूस होगा, एक साइड वो इंसान होगा जो बहुत खर्चीला होगा, और उन दोनों के बीच में एक इंसान होगा जो पैसे का सही इस्तेमाल करके दान करना चाहता हो। तो इस तरह बताने की Aristotle कोशिश करेंगे कि golden mean एक पैमाना है जिससे आप आकलन कर सकते हैं कि कौन सी चीज़ बेहतर है, कौन सी चीज़ बेहतर नहीं है। अब इसके कुछ फीचर्स और जानने की कोशिश करते हैं। वो कहते हैं कि जो भी virtue डेवलप करना है, जो भी गुण हमारे अंदर आने हैं, वो हमारे ब्रेन में इनेट नहीं है, मतलब पहले से हमारे दिमाग में नहीं, हमारी आत्मा में पहले से नहीं है, जैसे प्लेटो बताने की कोशिश करते हैं। वो कहते हैं कि हर चीज़ सीखी जा सकती है, मतलब हमारा माइंड जो है, हम ऑब्जर्वेशन के माध्यम से चीज़ों को सीख सकते हैं। यही नहीं है कि कोई इंसान साहसी पैदा होता है, राजा का बेटा है साहसी होगा, किसी और का बेटा है साहसी नहीं होगा, ऐसा नहीं कहते। वो कहते हैं कि हर चीज़ सीखी जा सकती है, आदत बनाना होता है और आदत के माध्यम से चीज़ें बनती हैं। और उसी में वो golden mean का सिद्धांत देते हैं कि जब आप ये आदत बना रहे होते हैं तब किस हद तक कौन सी क्वालिटी चाहिए होती है, वो आप अपने प्रैक्टिकल रीजन से पता, प्रैक्टिकल मतलब जो ऑब्जर्वेशन के आधार पर रीजनिंग आती है, जो डेली आप एक्सरसाइज जब कोई चीज़ करते हैं, हैबिट में लाते हैं, तब जो बनती है, वो कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल रीजन है। तो Aristotle अपने गुरु प्लेटो से अलग जाते हैं कि जो भी गुण हैं आपके वो पहले से आपके अंदर नहीं है, आपकी आत्मा में नहीं है, आपको सीखना पड़ेगा, आपको अप्लाई करने पड़ेगा, और वहीं पे ये golden mean का रेशियो लाते हैं। तो पहला है कि कुछ भी इनग्रेन नहीं है, आपके ब्रेन में ऑलरेडी लोडेड नहीं है, चिप जैसा, आपको सीखना पड़ेगा, आपको हैबिट में लाना पड़ेगा, तभी वो साहस में कन्वर्ट होगा। कि अगर आप रेगुलर साहसी काम करेंगे तभी जब जरूरत पड़ेगी तो आप साहसी बिहेव कर पाएंगे। दूसरा उनका कॉन्सेप्ट है कि golden mean का जो मतलब है वो ये नहीं है कि जो दोनों चीज़ का एवरेज है कि एक साइड दस है एक साइड पाँच है तो दोनों को जोड़ के फिर उसका दो, ऐसे नहीं करना है।
golden mean मतलब जो एक्सीलेंट हो, जो virtue डेवलप करे और जो इंसान को फ्लरिश करने में मदद करे। तो ज़रूरी नहीं कि वो एकदम बीचों बीच हो, हो सकता है कि किसी डरपोक और बहुत ही रेकलेस इंसान के बीच में साहसी इंसान रेकलेसनेस की तरफ हो, लेकिन वो golden mean हो सकता। सेम अगर शासन व्यवस्था में आप बात करें तो एक साइड ओलिगार्की और एक साइड डेमोक्रेसी के बीच में वो एक सिस्टम बताते हैं जिसे हम बोलते हैं पॉलिटी, जहां मिडिल क्लास रूल करता है, उसको वो golden mean बोलते हैं, इसीलिए वो सबसे बेस्ट। तो जब भी आपको बेस्ट तलाशना है तो आपको मध्यम मार्ग लेना पड़ेगा, जो Aristotle golden mean बोलते हैं। बुद्धिस्ट और इंडियन फिलोसफी में उसे मध्यम मार्ग बोलने की कोशिश करते हैं। तो ये तो बातें हो गई कि golden mean जो है वो कुछ भी आपके दिमाग में ऑलरेडी से इनग्रेन नहीं है, virtue ये बताने की कोशिश करेगा। ये दोनों चीज़ का एवरेज नहीं है, ये भी बताने की कोशिश करेगा। ये एक एक्सीलेंट पॉइंट है जहां पे आप एक्सीलेंट rational एक्टिविटी कर पाएंगे, अपना कोई भी गुण डेवलप कर पाएंगे। अब तीसरी बात आती है कि ये हैबिट आप बनाएंगे कैसे, कि कोई काम आपको करना है, गुण वाला काम या वर्चुअस बनाना है, आपको साहसी बनना है तो कैसे करना है। तो आपको दोनों एक्सट्रीम में जाके देखना पड़ेगा, दोनों एक्सट्रीम में खुद को रखना है। कभी रेकलेस जैसा आप बिहेव करेंगे तब क्या होगा, जब आप डरपोक जैसा बिहेव करेंगे तब क्या होगा, जब आप लोकतंत्र में रहेंगे तब क्या होगा, जब आप ओलिगार्की में रहेंगे तब क्या होगा। दोनों जब आप सारी सिचुएशंस देख लेंगे फिर आप प्रैक्टिकल रीजन लगाएंगे, तब आपको पता लगेगा कि golden mean क्या है। ये जो Aristotle का सिद्धांत है आप ज़्यादातर देख पाएंगे, चाहे उनका थ्योरी ऑफ रेवोल्यूशन देखें या स्लेवरी का कॉन्सेप्ट देखें या मिडिल क्लास कैसे बेहतर रूल करता है उसके बारे में देखें, हर जगह कहीं ना कहीं golden mean अप्लाई करके आप देख सकते हैं। उनका जो प्रॉपर्टी का सिद्धांत है उसको भी अगर आप कनेक्ट करेंगे तब भी कहीं ना कहीं golden mean आएगा। तो Aristotle का लक्ष्य है कि एक इंसान बेहतर ज़िंदगी कैसे जिएगा। बेहतर ज़िंदगी ऐसे जिएगा कि वो एक पॉलिटिकल एनिमल है, लोगों के बीच में रहेगा, ह्यूमन एक्शन में इन्वॉल्व रहेगा, अपना एक एक्सीलेंट rational एक्टिविटी करेगा जहां से उसके अंदर virtue डेवलप होगा, और उस virtue को पता करने के लिए वो golden mean इस्तेमाल करेगा कि कौन सा virtue है जो इंपॉर्टेंट virtue है जो उसे डेवलप करना चाहिए। तो ये तो है Aristotle का golden mean का सिद्धांत। और इसी तरह के सिद्धांत अगर आपको चाहिए तो आपको बने रहना पड़ेगा मेरे साथ, मतलब sandeep singh के साथ। और आप कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा, और आपको जिस भी विषय पे वीडियो चाहिए आप कमेंट करके बताइए, आपको वीडियो दिया जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।